मृत्युंजय साहब, समोसे में आलू तो है, बिहार में लालू क्यों नहीं?
देखिए ला, लालू प्रसाद जी सौ शरीर भले ना हो, लेकिन उनकी विचारधारा जिंदा है और उनकी लड़ाई उनके ही लाल लड़ रहे हैं और लालू प्रसाद जी के रथ को आगे बढ़ा रहे हैं। 10 नवंबर को पता चलेगा, 9 नवंबर को हम लोगों को आशंका है, उम्मीद है, आशा है कि लालू प्रसाद जी की रिहाई हो जाएगी और नीतीश जी की विदाई हो जाएगी।
रिहाई और विदाई बिन सुनीता जी ये तो बड़े कॉन्फिडेंट दिख रहे हैं, इनको लग रहा है कि तेजस्वी तो बैठ गए, बस दस दस दिन की दूरी है।
दस दिन की दूरी है, अभी इतना हड़बड़ाने का बात नहीं है और इतना उसमें क्या इसमें ज़्यादा उत्तेजित होने का भी बात नहीं है। अभी पहला चरण हुआ है, अभी दो चरण और बाकी है। दो चरण होने दीजिए, काउंटिंग होने दीजिए, उसके बाद हम लोग ही खुद मुंह मीठा करेंगे ना।
ये तो कह रहे हैं नीतीश कुमार जा रहे हैं, देखिए समोसा का आलू उनको बड़ा पसंद आ रहा है और बिहार में
आलू बिहार नहीं तो बिहार के लोग को समोसा का आलू पसंद नहीं ना है। बिहार के लोग को समोसे का आलू पसंद ही नहीं है।
समोसे का अपमान, बिहार के लोगों को समोसे का आलू पसंद नहीं है कि लालू जी पसंद नहीं है, बताइए।
देखिए, लालू जी के परिवार के लोगों ने ही रिजेक्ट कर दिया है। जब उनके पोस्टर और बैनर से लालू जी की तस्वीर ही खत्म हो गई तो उनके शहजादे जो हैं, जो डुप्लीकेट हैं या फोटोकॉपी हैं लालू जी की, तो उनका तो कुछ बचता नहीं है, क्योंकि उनकी शुरुआत ही जो है वो घोटालों के पर्याय के रूप में हुई है। 24 साल की उम्र में 24,000 करोड़ के घोटाले में, तो भाई चाहे मिट्टी घोटाला हो, मॉल घोटाला हो, यानी बिहार की आवाम जो है वो समझ चुकी है। और जिस प्रकार से, चूँकि फ़र्क साफ है, जब वो 15 साल पहले देखती है तो उसको किस प्रकार का अपहरण उद्योग लगता है, राजनीति का अपराधीकरण लगता है, अपराध का राजनीतिकरण लगता है, भ्रष्टाचार का सरकारीकरण लगता है। तो बिहार की आवाम अब वो दौर को देखना नहीं चाहती है जब शाम के 6 बजे लड़कियां नहीं निकल सकती थी बाहर, महिलाएं नहीं निकल सकती थी बाहर, लेकिन आज क्या है, आज तो साइकिल से लड़कियां गांव से शहर आ रही हैं, लोग अच्छा महसूस कर रहे हैं, विकास की बयार चल रही है, चाहे सड़क हो, बिजली हो, पानी हो, हर क्षेत्र में अगर आप देखेंगे कि आरजेडी के पीरियड में <coughs> 2-4 घंटे बिजली रहती थी, आज 18-20 घंटे रहती है।
इसी पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं। माधव जी, क्या गलत लीगेसी को पकड़ लिया आपने? क्या लालू जी का जो बोझ है, लालू जी के बारे में जो जंगल राज पंद्रह साल का कहा जाता है, हाईकोर्ट की टिप्पणी थी, गलत साथी पकड़ लिया है कांग्रेस से, आपको लग रहा है?
कांग्रेस ने बिल्कुल सही साथी पकड़ा है और हम लोग विचारधारा की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम लोग अराजकता के खिलाफ लड़ रहे हैं, हम लोग संप्रदायवाद के खिलाफ लड़ रहे हैं और हम लोग विकास की लड़ाई लड़ रहे हैं। इन लोगों का घिसा पिटा राग वही जो बजाते रहते हैं, अपना तो पंद्रह साल में कुछ किया नहीं, वो पुराने पिछले पंद्रह साल का राग गीत अलापते रहते हैं। तो सबसे बड़ी बात है कि जो पिछली बातें कौन याद करता है, जो खुद कुछ नहीं करता है। जो खुद कुछ करेगा तो अपनी बात कहेगा कि हमने ये किया, हमने वो किया, हम दिखाने लायक कोई चीज़ है, जो वास्तविकता है नहीं। तो वास्तविकता ऊपर ऐसे अब बिंदी जी मैडम की भाषा से आपने समझ लिया होगा कि पहले फेज में तो इन्होंने स्वीकार कर लिया कि हम लोग गए, अब दूसरे तीसरे फेज का इंतजार है। तो जनता ने तय कर लिया, जब आगाज़ इतना अच्छा है तो अंजाम भी बहुत अच्छा होगा, रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा, ये सब लोगों को समझ में आ जाएगा। सच्चाई लोगों के समझ में आ गई, जुमलेबाजों की सच्चाई जो समझ में आ गई, धोखेबाजों की सच्चाई समझ में आ गई। और जनता इस कुचक्र में अब नहीं फंसने वाली है। जनता सच को सच कहेगी और झूठ को झूठ कहेगी, वो समझ में अभी तुरंत आ जाएगा, उसमें समय बहुत ज़्यादा देर नहीं है।